Hello friends, कैसे हो? Fine, okay. आज का टॉपिक है BloodGroups. पिछले वीडियो में हमने ब्लड और उसके कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो ज़रूर देखिएगा, उसकी भी लिंक दी हुई है। आज के टॉपिक में हम 4 पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। First is introduction, second is ABO blood grouping, third is RH blood grouping and the last one is erythroblastosis fetalis. Last वाला टॉपिक ये भी बहुत सिंपल टॉपिक है, नाम सुन के कुछ चिंता करने की ज़रूरत नहीं। तो हम शुरू करेंगे पहला टॉपिक इंट्रोडक्शन। देखो बच्चों, हमें BloodGroups सीखने के पहले कुछ टर्म्स मालूम होना बहुत ज़रूरी है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन मीन्स क्या होता है? जब एक पर्सन का ब्लड हम दूसरे पर्सन को देते हैं तब उसे कहते हैं ब्लड ट्रांसफ्यूजन। बहुत कॉमन सी बात है, आपने सबने कहीं पे पढ़ा होगा, सुना होगा ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बारे में। जो पर्सन ब्लड देता है उसे कहते हैं डोनर, और जिसे ब्लड दिया जाता है या जो ब्लड लेता है उसे कहते हैं रेसिपिएंट। तो ये तीन टर्म्स याद रखना, blood transfusion, donor and recipient. Nowadays this blood transfusion is very common and it is 100% successful. ये कभी भी फेल्योर नहीं होता है। लेकिन कुछ साल पहले, लगभग 1901 के पहले, ब्लड ट्रांसफ्यूजन का सक्सेस रेट बहुत कम था। What was the reason? इसकी वजह क्या थी? तब BloodGroups की खोज नहीं हुई थी। But in 1901 blood groups were discovered and then the success rate of blood transfusion increased. Second topic is ABO blood grouping. Karl Landsteiner discovered the blood groups A, B and O.
साइंटिस्ट का नाम आपको याद रखना है एग्जाम के लिए, साइंटिस्ट के नेम्स भी पूछे जाते हैं। फिर ये डिस्कवरी के बाद ब्लड ट्रांसफ्यूजन का सक्सेस रेट तो बढ़ गया, लेकिन कई बार ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन अनसक्सेसफुल भी रहता था। तो साइंटिस्ट सोचने लगे कि ये क्यों नहीं सक्सेस हो रहा हर बार, कुछ तो गड़बड़ है दया। फिर 1902 में चौथा वाला ब्लड ग्रुप डिस्कवर हुआ, ब्लड ग्रुप AB, और इसे डिस्कवर किया है scientist De Castello and Sturli ने। अब पूरे चार BloodGroups की डिस्कवरी हो गई थी, A, B, AB and O, और फिर ब्लड ट्रांसफ्यूजन भी बहुत अच्छे तरीके से सक्सेसफुल होने लगा। Then what are the blood groups? Blood groups कैसे डिसाइड होते हैं, इसके लिए आपको ये पॉइंट मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अपने ब्लड में जो एरेथ्रोसाइट्स या आरबीसीज होती हैं उसके सरफेस पर एक विशिष्ट प्रकार का स्पेसिफिक प्रोटीन होता है, इसे कहते हैं antigen. There are two types of such antigens on the surface of RBCs. They are antigen A and antigen B. जिस व्यक्ति के आरबीसी के सरफेस के ऊपर Antigen ए होगा उसका ब्लड ग्रुप होगा ए, और उसके ब्लड प्लाज्मा में एंटीबॉडीज होगी बी टाइप की। जिस व्यक्ति के आरबीसी सरफेस के ऊपर Antigen बी होगा उसका ब्लड ग्रुप होगा बी और उसके प्लाज्मा में एंटीबॉडीज होगी ए। जिस व्यक्ति के आरबीसी सरफेस के ऊपर एंटीबॉडीज रहेगी A as well as B, यानी दोनों, यस करेक्ट, उसका ब्लड ग्रुप रहेगा AB, जबकि उसके प्लाज्मा में कौन सी भी एंटीबॉडी नहीं होती।
और कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जिनके आरबीसी के सरफेस के ऊपर कोई भी Antigen नहीं होता है। कोई भी नहीं मीन्स आप उसे कहते हैं जीरो। तो ये चौथा ब्लड ग्रुप है, उसे कहते हैं ब्लड ग्रुप ओ। जीरो ओ के जैसे दिखता है। कई कंट्रीज में इसे जीरो ब्लड ग्रुप भी कहते हैं या नल ब्लड ग्रुप भी कहते हैं। और ऐसे व्यक्ति के प्लाज्मा में दोनों प्रकार की एंटीबॉडीज हो सकती हैं, A as well as B. Students, very simple, जो Antigen आरबीसी सरफेस के ऊपर रहेगा वो उस व्यक्ति का ब्लड ग्रुप रहेगा। यही टॉपिक हम एक टेबल फॉर्म में देखेंगे। जो टेबल दिया है वो ध्यान से उसको रिवाइज करना। और इसके लिए मैं और एक सिंपल ट्रिक भी दे रहा हूँ कि कौन सा ब्लड ग्रुप का ब्लड कौन से व्यक्ति को आप दे सकते हैं या कौन से ब्लड ग्रुप का ब्लड कौन से व्यक्ति ले सकता है। इसके लिए ये ट्रिक आपको ज़रूर काम आएगी। हाँ बच्चों, तो ये टेबल ध्यान से देखने के बाद आपके ध्यान में आएगा कि ब्लड ग्रुप AB जो है वो सभी ब्लड ग्रुप का ब्लड ले सकता है। It can receive the blood from all blood groups. Hence blood group AB is known as universal recipient. और ब्लड ग्रुप O जो है ये सभी को ब्लड डोनेट कर सकता है, इसीलिए ब्लड ग्रुप O को कहते हैं universal donor. The next topic is RH blood grouping. RH is also the antigen present on the surface of RBCs. It was discovered by the scientist Landsteiner and Weiner. RH antigen is also known as D antigen. Why it is named as RH? ये जो Antigen है RH antigen, it was first discovered from the blood of rhesus monkey. RH for rhesus.
जिन व्यक्ति के RBC के सरफेस के ऊपर RH antigen present होता है उसे हम कहते हैं RH positive, और जिस व्यक्ति के ब्लड ग्रुप RBC के सरफेस के ऊपर RH antigen नहीं होता है उसे हम कहते हैं RH negative. Means इससे पहले हमने जो चार ब्लड ग्रुप पढ़े उसमें और दो टाइप बढ़ जाएंगे। ए में A positive, A negative, B में B positive, B negative, AB में AB positive, AB negative and O में O positive, O negative. अपने देश में इंडिया में 85% लोग RH positive group के हैं, जबकि remaining 15% they have the RH negative blood group. यहाँ पे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, RH negative person can receive the blood from only RH negative person, यानी RH negative व्यक्ति को RH negative व्यक्ति का ही ब्लड देना पड़ेगा, जबकि RH positive person can receive blood from RH positive as well as RH negative. RH और D antigen has no natural antibodies. जैसे कि हमने पिछले टॉपिक में देखा, Antigen ए के लिए एंटीबॉडीज रहती हैं, एंटीबॉडी ए, Antigen बी के लिए एंटीबॉडी है, लेकिन RH antigen के लिए नेचुरली प्लाज्मा में एंटीबॉडी नहीं होती है। अब मैं आपको एक ब्रेन टीजर सवाल पूछने वाला हूँ, इसका जवाब आपको ढूंढना है। अगर आप इसे ढूंढने में कामयाब हो गए तो समझो आप बन गए ब्लड ग्रुप टॉपिक के मास्टर। तो सुनिए, in last topic we learn that blood group O is the universal donor, but blood group O में again there are two types, O positive and O negative. Then O positive है और O negative है, तो इसमें से रियल यूनिवर्सल डोनर कौन है? ये सवाल का जवाब आपको ढूंढना है। दूसरा सवाल, AB blood group is called universal recipient. AB में भी दो टाइप है, AB positive and AB negative. तो रियल में जो यूनिवर्सल रेसिपिएंट है वो AB positive है या AB negative है, ये भी आपको सोचना है। And the last topic in today's video is erythroblastosis fetalis. नाम बहुत लंबा चौड़ा आपको लगेगा, थोड़ा सा प्रोनाउंस करने में थोड़ा कठिन भी लगेगा, लेकिन अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो very simple topic, though its name is complicated, topic is very simple, लेकिन आपको बराबर समझ लेना है। अपने को ये बायोलॉजी स्वीट और सिंपल सिंपल बनाना है। Erythroblastosis fetalis is the type of disorder और डिसीज। ये एक प्रकार की बीमारी है। ये किसे होती है? It is the disorder which can be observed in the fetus. Fetus में ये होती है जिसकी मदर RH negative है और फादर RH positive है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट सेंटेंस है। RH negative mother and RH positive father, ऐसे कपल को जो बच्चा होगा उसे एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस ये डिसऑर्डर हो सकती है। But generally their first baby is escaped from this disorder. पहले बच्चे के लिए ये शायद नहीं होती है, लेकिन सेकंड प्रेगनेंसी में इसका रिस्क ज़्यादा होती है। तो ये कैसे?
During the first pregnancy, if Rh negative person conceives the Rh positive fetus, Rh negative mother के शरीर में जो फीटस बढ़ रहा है और वो RH positive है, तो ऐसे टाइम में चाइल्ड बर्थ के दौरान वो फीटस के बॉडी में से थोड़ा सा ब्लड मदर के ब्लड सर्कुलेशन में आ जाता है। मदर है RH negative, तो ब्लड मदर के बॉडी में आया RH positive, means उस ब्लड में RH antigen है, और ये RH antigen जब मदर की ब्लड सर्कुलेशन में आएगा तब मदर के ब्लड में तैयार होगी RH antibodies और एंटी-D। लेकिन ये पहले बच्चे के लिए उसकी कुछ तकलीफ तो नहीं होगी, लेकिन during the second pregnancy if this mother, now this mother is Rh negative but she is containing Rh antibodies also, और she conceives the Rh positive fetus again, then when she supplies blood to the fetus through the placenta, along with that blood Rh antibodies also entered into the blood circulation of fetus. Mother के ब्लड में जो RH antibodies तैयार हुई हैं फर्स्ट वाली डिलीवरी के बाद, वो एंटीबॉडीज़ अब वो फीटस के शरीर में जाएगी और फीटस है RH positive, means उसमें RH antigen है ऑलरेडी, और मदर के ब्लड से उसे मिल रही है RH antibodies. फिर वो RH antibodies और RH antigen दोनों यूनाइट हो जाते हैं और RBC को डिस्ट्रक्ट करते हैं, डैमेज करते हैं। RBC के अंदर जो हीमोग्लोबिन रहता है वो भी बाहर आ जाता है। इसे कहते हैं haemolysis. Thus in that fetus there is destruction of RBCs due to the agglutination or clumping of Rh antigen and Rh antibodies. So due to the lack of RBCs and hemoglobin, that fetus, it appears yellowish as like in the jaundice patient.
फीटस में आरबीसी कम हो रही है, इसलिए उसकी बॉडी में ऐसा प्रयास किया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आरबीसी तैयार करना, और ये जो ज़्यादा संख्या में आरबीसी तैयार होती है ये ब्लड में जब रिलीज़ होती है तब ये मैच्योर होने से पहले immature RBCs they are released into the blood circulation. These immature RBCs are known as erythroblast. इसे कहते हैं एरिथ्रोब्लास्ट। जो हमने डिसीज़ का नाम लिखा सबसे पहले टॉपिक शुरू करते ही, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। अब उसका मीनिंग आप समझ लीजिए। एरिथ्रोब्लास्टोसिस कहाँ से आया ये शब्द? तो जो आरबीसी होती है जो इमैच्योर होती है उसे कहते हैं एरिथ्रोब्लास्ट। और एक किस किस में होता है? तो फीटस में होता है, इसलिए डिसीज़ का नाम हमने रखा है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। और इसे और एक नाम है, वो है haemolytic disease of newborn. In short it is called HDN, haemolytic disease of newborn. Newborn ये तो मीनिंग आप सब जानते हैं, हीमोलाइटिक डिसीज़। तो इस डिसीज़ में क्या हो गया, हमने ऊपर एक्सप्लेनेशन में देखा, आरबीसीज डिस्ट्रक्ट हो गई, ब्रेक हो गई और उसमें से हीमोग्लोबिन बाहर आ गया। इस प्रोसेस को हम कहते हैं हीमोलाइसिस। इसलिए the another name of this erythroblastosis fetalis is haemolytic disease of newborn. तो बच्चों, आशा है आपको ये ब्लड ग्रुप के बारे में सभी कंसेप्ट्स समझ में आ गई होंगी। नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर देखेंगे तो आपको ये टॉपिक की नोट्स भी मिल जाएगी। और आपको ये टॉपिक कैसा लगा ज़रूर लाइक करना। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।